हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल पे मेरे। आज की वीडियो में हम Hbsag test के बारे में जानेंगे। Hbsag test की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है hepatitis B surface antigen. What is the hepatitis? Hepatitis क्या होता है? Hbsag test के बारे में जानने से पहले हम थोड़े से इसके बारे में स्टार्टिंग से जान लेंगे। हेपेटाइटिस क्या होता है? Hepatitis is inflammation of the liver. Inflammation is swelling that happens when tissues of the bodies are injured or infected. It can damage your liver. This swelling and damage can affect how well your liver function. Hepatitis can be any acute short term infection और क्रॉनिक लॉन्ग टर्म इन्फेक्शन। Hepatitis जो है वो short term infection, acute infection भी हो सकता है और chronic means long term infection भी हो सकता है। हेपेटाइटिस जो होती हैं वो inflammation of liver, inflammation of liver होती है। इन्फ्लेमेशन मीन्स हमारे लीवर में या फिर हमारी बॉडी का कोई भी पार्ट, मेनली मेनली वैसे लीवर ही होता है जो हेपेटाइटिस में हमारा जो है इन्फेक्टेड होता है। हमारी स्वेलिंग आना या फिर उसमें उसको डैमेज होना, वो सभी हमारे हेपेटाइटिस के वायरस से इन्फेक्टेड होने के सिस्टम होते हैं, सिम्टम होते हैं। हेपेटाइटिस जो है वो कितने टाइप्स की होती हैं? हेपेटाइटिस मेनली सिक्स टाइप्स की होती हैं। A, B, C, E, G, I. ये जो है हमारी मेनली हेपेटाइटिस जो है होती हैं। Hepatitis A, B, C mainly सब नॉर्मली पेशेंट्स में इन्हीं से रिलेटेड वायरस देखा जाता है। हेपेटाइटिस वायरस क्या होता है? Viral hepatitis is any infection that causes liver inflammation and damage. Inflammation is swelling that occur when tissues of the bodies become injured from or infected. Inflammation can damage organ. Research have discovered several different virus link that causes hepatitis, including hepatitis A, B, C, D, E. अगर हमारे लीवर से रिलेटेड कोई भी इन्फ्लेमेशन है या डैमेज हुआ है, लीवर जो है हमारा इन्फेक्शन है, तो वो जो है वायरल हेपेटाइटिस में है आता है। और वायरल हेपेटाइटिस कौन कौन से होंगे? A, B, C, D, E, G, I, ये सभी हमारे वायरल हेपेटाइटिस में आते हैं। फिर what is the hepatitis B surface antigen? Hepatitis B surface antigen क्या है? Hbsag a positive और reactive Hbsag test result means that the person is infected with hepatitis B. अगर Hbsag test जो हमने कराया उसमें रिजल्ट जो है पॉजिटिव या रिएक्टिव लिखा होता है, इसका मतलब होता है पेशेंट जो है वो हेपेटाइटिस बी वायरस से इन्फेक्टेड है।
Hbsag test जो है वो किस तरीके से किया जाता है? तो screening Hbsag test screening test जो है वो हेपा स्कैन से किया जाता है। यदि हेपा स्कैन पॉजिटिव आता है तो कंफर्मेशन के लिए इसको एलिजा मेथड से किया जाता है इस टेस्ट को। What is Hbsag test positive? Hbsag test जो है वो पॉजिटिव है, वो क्या कैसे पता चलेगा? तो ये हमने आगे भी देखा था, अगर हमारी रिपोर्ट में पॉजिटिव या रिएक्टिव लिखा हुआ है that means वो हेपेटाइटिस बी वायरस से इन्फेक्टेड है patient. What is the main causes of hepatitis B? Hepatitis B से इन्फेक्टेड होने के मेनली क्यूजेस क्या हैं? Hepatitis is any inflammation of liver, alcohol consumption, several health condition and some medical medication can all causes that condition. However, viral infection are the most common causes of hepatitis. एक पेशेंट जो है वो हेपेटाइटिस से इन्फेक्शन इन्फेक्टेड हो सकता है जब वो अल्कोहल कंजम करता हो या उसकी कोई सर्वेरल कोई पुरानी हेल्थ कंडीशन से रिलेटेड कोई भी disease चल रही हो, बीमारी चल रही हो, मेडिकेशंस हो, इन सभी केसेस में जो है पेशेंट जो है हेपेटाइटिस बी से इन्फेक्टेड हो सकता है। Hepatitis B is separate when blood, semen और other body fluid from a person infected with the virus enter the body of someone who is not infected. अगर कोई पेशेंट अगर कोई पर्सन नॉट इन्फेक्टेड है बट वो इन्फेक्टेड पर्सन के कॉन्ट्रैक्ट कॉन्टैक्ट में आता है तो भी वो हेपेटाइटिस बी से इन्फेक्टेड हो सकते हैं। जब एक नॉर्मल पर्सन हेपेटाइटिस वाले पेशेंट से जाके मिलता है तो भी वो इन्फेक्टेड हो सकता है। Sexually contact, sharing needles, syringes या फिर सिरिंज या फिर कोई भी ड्रग्स इंजेक्शन लिया हो कोई भी, या फिर जब एक माँ एक बेबी को पैदा करती है तो उस भी कंडीशन में हेपेटाइटिस बी से इन्फेक्टेड हो सकते हैं। H B S S H B S A G disease क्या होती है, बीमारी कौन सी होती है ये? Hbsag is contagious liver infection causes by the hepatitis B. Hepatitis B virus के थ्रू जब हमारा लीवर इन्फेक्टेड होता है तो हेपेटाइटिस बी के अंडर disease आती है। ये जो है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में होती हैं। हेपेटाइटिस की जो मेनली जो है hepatitis is common in pregnancy. Pregnancy में जो है हेपेटाइटिस की समस्या देखने को मिल सकती है। एक्यूरेट वायरल हेपेटाइटिस, एक्यूरेट मतलब शॉर्ट टर्म्स, जो जल्दी हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती हैं। शॉर्ट टर्म्स हेपेटाइटिस जो है वो प्रेगनेंसी में देखने में को मिलती है। Is the most common causes of jaundice in pregnancy. Pregnancy में जॉन्डिस होना जो है वो कॉमनली है हेपेटाइटिस का symptom. The course of the most viral hepatitis infection like A B C D is unaffected by pregnancy. However, a more severe course of viral hepatitis in pregnancy has been observed in patient with hepatitis E. Pregnancy में जो है पेशेंट के एक्यूट वायरल हेपेटाइटिस देखी जाती है, mean short term hepatitis viral disease देखी जाती है। Hbsag की रिपोर्ट्स हम कैसे देख सकते हैं? अगर पेशेंट की वैल्यू में रिएक्टिव लिखा हुआ है दैट मीन्स उसको एच हेपेटाइटिस बी से रिलेटेड डिजीज़ है। बट अगर यही अगर उसका नॉन रिएक्टिव लिखा मतलब लिखा हुआ है दैट मीन्स उसको हेपेटाइटिस बी से रिलेटेड डिजीज़ नहीं है।